इह फीट नहíक में तीच को कि एहर प्रोपर रख लेगे और जॉइन्ट कर लेंगे आर्रमोल नहीं के साथ सटिंट मैंच हो आधा है margin to margin की line match करेंगे हीचे बिना हमें stitch करना देखो, burst point से burst point मिल रहा है यहां से प्रॉपर match है और यहां से भी margin प्रॉपर match है यहां हमने फुल्नेस ली ऐसा दीख रहा है अभी यह अब जैसे कि देखो अभी यहां margin ज्यादा है और यहां कम है तो इसको अलका सा बाहर रखना पड़ेगा ठीक है से मस्तर के साथ करेंगे दोनों opposite direction में होने चाहिए अब जैसे करेंगे अभी हम नीचे स्टीच कर देंगे यहां यह लेस भी लगा सकते है अच्छी लगीगी चलो लगा लेते है फ्रेंट में अब जैको हम सबसे पहले नेक चेक कर लेंगे फ्रेंट राइट और लेफ्ट साइड का अगर थोड़ा भी उपर नीचे हो रहा है तो उसको हमें सैटल कर लेना जैसे कि यह थोड़ा बड़ा लग रहा है तो मैं इसके अंदर से सिलाई मार लूँ मोती वाले लेस के वज़े से मैं सिंगल फूट लगा रही हूँ यहाँ पर यहाँ पर इतना मोती निकाल कर मैंने पैक कर दिया है गांट मार लिए ताके आगे से थ्रेड ना निकले मोती ना निकले सेंटर टू सेंटर मिला के रखेंगे पीछना नहीं है बिलकुल टॉप स्टिच कर लेंगे थोड़ा सा राउंड शेप है इसलिए कट लगा लेंगे नीचे की फिनिशिंग हो गई है इसकी अभी हमें नेक की फिनिशिंग करनी है तो नेक पे हम लगाने वारे लेस लेस लगाने से पहले बैक और फ्रंट एक साथ करके हम शोल्डर जॉइन कर लेते हैं स्टिचिंग के बाद ये बिलकुल हमारे पेपर कटिंग जितना होना चाहिए बैक के साथ शोल्डर जॉइन कर लूंगे सेम लाइनिंग टू लाइनिंग सारी जगा पिन लगाने के बाद हम स्टिच कर लेंगे देखो शोल्डर जॉइन शोल्डर हमें मिला कर रखना है और ये वाली स्टिच हमें मिला कर रखनी है ठीक है अभी हम यहाँ से पूरी सिलाई स्टार्ट करेंगे पूरा नेक भी कवर कर लेंगे और ये और ये भी कवर कर लेंगे दूसरे तरफ हम आई की पट्टी डालेंगे तो यहां से में स्टिटिंग स्टार्ट कर रही हूँ फ्रंट में हमें पेपर केंवास लगा लेना है तो शेप हमारा स्पॉईल हो जाएगा इसका तरफ में फ्रेंट की नेक में आट लीस्ट हम ऑना लिखा लेंगे तो स्टिचनग नेक पहले ही इसलिए में यह रख रही हुँ यहां पर करेंगे हम सिफ नेक से ही स्टीच करेंगे नेचे वाले पार्ट पर हम पाइपिंग लगा कि फिनिशिंग करने वाले यह वाला जो राउंड पोशन है वहां पर हम पीछे से प्रेस करके स्टीच करेंगे यह सिफ राउंड वाले में और शोल्डर पर भी थोड़ा थोड़ा ऐसे करेंगे और बैक नेक पर फूरे पर करेंगे अभी हम इसके उपर एक फाइनल सिला ही कर देंगे दूसरे तरब भी हम नेक्स सरी स्टार्ट करेंगे यह वाले पाट्पोर्म स्किप करेंगे वाहां में पाइपिंग एगानी वैसे भी हमें आई की पट्टी रैडी करने है आप आप इंच अंदर मांक करेंगे इसमें डार्ट नहीं लगाना क्योंकि हमने डार्ट जो है क्लोस कर दिया था इसको बीच में सेंड़िच की तर रखेंगे हर ब्लाउस की तरह कि यह दोनों स्टीचर हमारी मैच होनी चाहिए इस पोर्षन पर हम सीलेंगे नहीं दूसरे वाले पाट के अकॉर्डिंग हमें इसकी स्टीचिंग रखनी है देखो अब यह थोड़ा सा बड़ा हो रहा है तो मैं यहां से खोल के थोड़ा सा अंदर शिफ्ट करूंगी इसका अग्राउन्ड वाले पोर्षन में अच्छे से पीछी से प्रेस करना था कि उश्रीम हो जाए अब मेक और फाइनल से लाई करेंगी इसके वाज़े से हमारा गला खिचे गाने है लूज नहीं होगा तोटल त्री स्टीचर्ज ऑन मेक लाइन अभी दोनों को मिला के देख लेंगे कि दोनों सेम है कि नहीं बोट शुर्बी इकवल अभी हम कट लगा देंगे आए कि पट्टी इस थारह से निकल जाएगी अंदर से अब को मिस्पे लेस लगाएं यहां फी हमें पाइपिंग लगानी है अभी इस पाइपिंग को में यहां लगा लेना है कि मार्किंग कर लेंगे लगाने से पहले पेपर कटिंग के अकॉर्डिंग हमारा यह होना चाहिए इसी लाइन पे हमें पाइपिंग को लगाना है देखो यह मैंने हाइट की मार्किंग कर लिए कि इतनी हाइट चाहिए ताकि आगे ज्यादा लंबा ना हूँ खीचना नहीं है बिल्कुल भी यहां पे हम कट लगा देंगे अब हमें इस तरह से बाद में आयरन कर देंगे अभी हम कट लगा देंगे एक्स्ट्र एक्स्ट्र मार्जन काट लेते हैं कि यहां से हमें लेस लगाने स्टार्ट करने होगी कि बाद में यह उपर आजाए वर्सक्राइब अब हम कप्स भी लगा लेते हैं ताकि बाद में लेस लगाने के बाद कप्स कप्स लगाने में कोई बिक्कत ना हो कब ना पढ़ जाए तो कप्स पे एक साइंटर बना लेंगे इस सेंटर पॉइंट को हम कप्स के अंदर रखेंगे इस तरह तो पहले मैं जो बस्ट पॉइंट है हमारा सभी है अजी कटके अंदर जो मलें बस्ट पॉइंट बनाया था वह सेंटर पॉइंट पर रखे एक सिलाई कर दूंगी अबि मैं राउंड वाली स्थीच करूंगे इस तरह वाली राउंड स्थीच कर देंगे कप्स के पूरे देखो कपस राउंड में स्टीच हो गया है अब ही लेगा नहीं बिलकुम सेम दूसरे तरफ भी कर लेंगे कि अब लेस लगाएं अब हम लेस लगाएं तो इस लेस को पूरे नेक में लगाना है तो पहले लेस को तयार करेंगे तो यह लेस काफी ब्रॉड है और स्ट्रेट है तो यह जो है और गोल गले में ऐसे एड़्जेस्ट नहीं हो पाएगी हमें प्लीट डालने पड़ेंगी तो प्लीट ना डालनी पड़े इसनि में क्या करणी मैंने लेस पे एक सिलाई मार लेती हूं यहां पे इसमें इसे पीछे से प्रेस करूंगे ताकि थोड़ा सा लेस का राउंडी शेप आजाएं तो पीछे राउंड शेप में होते जारी है तो इसके हेल्प से हमें लेस लगाने में कापी आसानी हो जाएगी तो लेहंगे में भी आप ऐसे कर तक प्लीट प्लीट नहीं में जादा ब्रॉड है और यहादा पत्ली नहाओ और मोट तो आजा यह जादा बरादे नहीं आएगी तो इसमें होज़ाए है अब मैं यहां से ऐसे सिलाई लगाऊंगी पहले ताकि यह कवर हो जाए सेम टू सेम हमें दूसरे साइड करना है अब नीचे वाला योग पाट ज्वाइन करेंगे यह दोनों आमने सामने रहना चाहिए इस तरह जहां पर हमारा इस अब दोनों यह चाहिए और स्टिझ करता है इस तीच इलाईन आर्येम वाहं तक हम इसको रखेंगे और आल्पिन लगा देंगी, आल्पिन को हम खड़ी खड़ी लगा देंगे, ताके आने आल्पिन निकाल मुना पड़ी, we don't have to remove आल्पिन स्टीची, so we have to attach like this, एंडिंग पॉइंट पे आर मुन चेक कर लेंगी कि बराबर है आने, इस तरह से, इस प्रपर्ली मैच्च, नतिंग इस एक्स्ट्रा, थोड़ा भी एक्स्ट्रा नहीं है, शीच, जब थोड़ा से यहां एक्स्ट्रा आ रहा है, वर्म सिंगर जीतना, थोड़ा उपन करके थोड़ा इसको उपर करेंगे, यहां से जो भी में फैबरीक एक्सट्रा है वो हम काट लेंगे में को यहां संसे aumento निगये रॉआट Cohen क abort पड़्चान के हो अर्च सबसान आप एम हैं मतलब केच है कि खाथ कर और जो मुतान है एक इन कि भूक्राइट और प्रेंटियुद्टी त policial इतर्फ हमने एक कट बनागे रख खा था तो अभीं एक साइड और बैक साइड का सामने स कि उपर के साइड दी शिलाई कर देंगे टर्ण मार के तर्ण मार के तर्ण में ध्यान रखना है कि हमारे लाइनिंग बाहर नाइसली में सेब्रिक तोड़ा तोड़ा अंड़ जा रहे देखे तर्ण अब हम जॉइन कर देंगे बैक के साथ बैक पर हम एक दम लूज लूज रखना है पर्फरेक्ली मैच्ट साइड स्टिच भी हमारी मैच है दूसरे साइड की साइड स्टिच भी मैच्ट है लूज लूज रखेंगे स्लीज को इस सिरफ और सिफ साइड फिटिंग बाकी है अपर चैस्ट एंड वेस्ट के अकॉर्डिंग हम साइड फिटिंग कर लेते हैं वेस्ट मैच्ट 26 to 13 in पुर्ट लाई वेस देड बैस कुपर शेड़ चाप लेड बैस देड दी बैस कॉपर चेड़े दीवाँ प्रनकोफ लुझ अहार गुझ अमूल तोम उमल मेच आमोल माझ अथिन अपसाई स्लेव राउंड 4.5 लाउस रेड़ी सेंट में नेट लगाना है शूल्डर के मेजर मेंट के अकॉड़िंग और नेक डेफ्थ के मेजर मेंट के अकॉड़िंग नेट लगा लेगें सेंटर में 7.5 कि यहां पर हम हैमिंग कर लेंगे कि यह वाला पार्ट हमारा पूरा अंदर जाये और यहां पर इस तरह है में